जय गुरुजी संगत जी, गुरुजी के श्री चरणों में कोटि कोटि प्रणाम और गुरुजी की प्यारी प्यारी डिवाइन संगत को भी जय गुरुजी। मैं आशा करती हूँ कि आप गुरुजी की divya abha ग्रंथ का के सभी सत्संग पूरा ध्यानपूर्वक और पूरा सुन रहे हैं और सभी संगत नॉन संगत को भी सेंड कर रही हैं, जिससे गुरुजी सभी का कल्याण करें, सभी के दुख हरें, सभी के गुनाह बख्शें और सभी को गुरुजी की कृपा दृष्टि मिले, सभी का के दुख हरें, सभी के मन में चल रहे प्रश्नों का उनको उनका आंसर मिले, जिससे कि हम अपनी लाइफ को चिंता मुक्त रहकर जी सकें और गुरुजी का सानिध्य में रहें। इसी विनती के साथ कि आप सभी सत्संग पूरा सुने, पूरे भक्तिभाव के साथ सुने और गुरुजी मेरा, मेरे परिवार का और अपनी सभी संगत नॉन संगत का ध्यान रखें और हमेशा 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 हमें अपने श्री चरणों से जोड़े रखें। अपना भी ध्यान रखें, क्योंकि हम सब मिलकर भी गुरुजी का ध्यान नहीं कर रख सकते। वो वो काम भी गुरुजी को खुद ही करना है, क्योंकि हम तो कुछ भी नहीं कर सकते हैं। We are just puppets of Guruji और हम पपेट्स रहने में ही खुश हैं। तो अपनी रजा में रजा राजी होना सिखाओ गुरुजी। और प्लीज़ संगत जी, आप जितना ज़्यादा हो सके ये सत्संग फॉरवर्ड करें, क्योंकि बहुत बहुत ज़्यादा संगत है जिनको सत्संग की नीड है और इसी तरह से सभी का कल्याण हो। सो मैं सत्संग स्टार्ट करती हूँ गुरुजी के दिव्य मंत्र के साथ। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। ये सत्संग वीरेंद्र बोरी अंकल का है। अंकल जी लिखते हैं, चित्र से उपचार। मेरे ससुर सेवानिवृत्त होने के पश्चात हरिद्वार में रहने वाले रहने लगे थे। वह मधुमेह से पीड़ित थे और उनके मधु की मात्रा कभी सीमा से नहीं रहती थी। यद्यपि उनके हृदय की चिकित्सा हो चुकी थी, फिर भी रोग बना हुआ था। उनका एक गुर्दा भी काम नहीं कर रहा था। एक दिन फोन आया कि वह गंभीर अवस्था में चिकित्सालय में है। मेरी पत्नी ने रोना शुरू कर दिया। अगले फ़ोन के पश्चात आशा टूटने लगी। उनकी अवस्था और बिगड़ गई थी। मंगलवार का दिन था और हम गुरुजी के पास नहीं जा सकते थे। हमारा विश्वास समाप्त होने लगा। मैंने एक पुराने भक्त को फ़ोन किया और वह बोले कि गुरुजी को सबका ज्ञान है। इससे हमें आश्वासन मिला और हम सो पाए। गुरु कृपा से बृहस्पतिवार को गुरुजी का एक चित्र मिला और अगले दिन ही हम हरिद्वार चले गए। चिकित्सालय में हमने स्थिति का अनुमान लगाया और मेरी पत्नी ने गुरुजी का चित्र अपने पिताजी को दिया। उन्होंने उसे अपने मस्तक से लगाया और अपनी कमीज के जेब में रख लिया। वह कभी भी गुरुजी के पास नहीं गए थे। तुरंत ही गुरुजी की सुगंध उस कक्ष में फैल गई और हम सबको आभास हुआ कि भौतिक दूरियां होते हुए भी वह अपने भक्तों के समीप होते हैं। जय गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी।
हम लौट आए। एक सप्ताह बीतने वाला था। चिकित्सक अब पक्षाघात का अनुमान लगा रहे थे। चमत्कारिक रूप से सीटी स्कैन भी स्पष्ट था। चिकित्सक अचंभे में थे और बृहस्पतिवार को उन्होंने निर्णय लिया कि उनको निकट देखरेख के लिए एक सप्ताह और वहां रखा जाएगा। उस समय तक कुछ भी हो सकता था। अगले दिन प्रातः मैं अपने कार्यालय में था। मेरी पत्नी ने फ़ोन किया तो मेरे मन में पहला विचार आया कि बुजुर्गवार लुढ़क गए। मेरे हाथ कांप रहे थे और अपनी पत्नी की बात नहीं सुन पा रहा था। मेरी पत्नी को दोबारा कहना पड़ा कि वह चिकित्सालय से घर आ गई हैं। वह रो रही थी और guruji को बार बार अपना ध्यान धन्यवाद प्रकट कर रही थी। शाम को जब हम guruji के पास गए तो उन्होंने कहा कि उसके पिता की स्थिति पहले से बहुत अच्छी है। जय गुरुजी, शुक्राना guruji. जब मेरे ससुर guruji के दर्शन के लिए आए तो उन्हें guruji ने एक और भेंट दी। उनकी पत्नी मेरी सास गठिए की रोगी थी। वह अपने पति के साथ guruji के पास आई थी। जब वह वापस हरिद्वार गई तो उन्हें आभास हुआ कि बिना हाथ में दर्द हुए वह अपने पोते के लिए स्वेटर बुन सकती थी। यह महिला जिन्होंने अपनी समस्या के लिए guruji से विनती भी नहीं की करी थी, रोग से मुक्त हो गई थी। guruji की दया ऐसी ही होती है। जय गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना guruji. बहुत ही प्यारा और छोटा सा प्यारा सा सत्संग था। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। संगत जी, अगर सत्संग पढ़ने में मुझसे कोई भी गलती हुई हो तो प्लीज़ प्यारे गुरुजी और संगत जी मुझे माफ़ कर दीजिएगा। जय गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी।